हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे trigonometrical ratio, chapter number eight trigonometry का पार्ट है, जिससे बच्चे बहुत ज़्यादा डरते हैं और समझ के भी भूल जाते हैं। आज हम इजी वे में पढ़ेंगे इसको। तो ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशो होता क्या है? ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशो जो होता है उसको हम कहते हैं sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा। तो लेकिन ये साइन कॉस टेन होता क्या है? देखो, इसमें हम जो देखेंगे, ये जो क्वेश्चन शुरू होंगे इसमें एक ट्रायंगल होगा। ट्रायंगल जैसे मैंने बनाया है ए बी सी, इसमें एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा। राइट एंगल ट्रायंगल का मतलब 90 डिग्री होगा उसमें एक, इसमें नीचे वाला बेस होगा और ये जिस पर 90 डिग्री बन रहा होगा उसे परपेंडिकुलर कहेंगे और तिरछी वाली को हाइपोटेनस कहेंगे। ठीक है, ये सबसे पहले समझो कि ट्रायंगल में होता क्या है। ट्रायंगल की तीन साइड होती हैं, इन साइडों में से दो साइडें हमें गिवन होंगी, कोई सी एक साइड निकालनी होगी। ठीक है, सपोज करो कि हाइट दे रखी है, हाइपोटेनस दे रखी है और परपेंडिकुलर दे रखी है, तो बेस निकालनी है। बेस और परपेंडिकुलर दे रखी है, हाइपोटेनस निकालनी है। हाइपोटेनस और बेस दे रखी है, परपेंडिकुलर निकालनी है। इस तरह से हमें ये सॉल्व करना होगा। लेकिन अब ये है क्या सिस्टम, तो इसमें क्या है कि इसमें साइन थीटा होता है, sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा। ये हमारे ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशोज हैं। अब इनका होता क्या है, ये क्या मैटर है? साइन थीटा क्या होगा? साइन थीटा हमारा परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर ये होता है जिसपे 90 डिग्री बनाता है, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse. Perpendicular क्या है हमारे यहाँ पे? बीसी। हाइपोटेनस क्या है? एसी। ठीक है, ऐसे हम कॉस पे चले जाएं तो कॉस क्या होता है? Base upon height, hypotenuse, base upon hypotenuse. Base क्या है हमारा? ए बी। हाइपोटेनस क्या है? ए सी। टेन क्या होता है? टेन होता है perpendicular upon base, perpendicular upon base. Perpendicular कितनी है हमारी? बी सी। बेस कितना है? ए बी। ये जो कोसेक थीटा है, कोसेक थीटा बिल्कुल साइन का अपोजिट होता है। साइन में क्या है? High base perpendicular upon hypotenuse, तो हम इसको क्या लिखेंगे? Hypotenuse upon perpendicular, AC upon BC. Sec जो होता है वो कॉस का उल्टा होता है। कॉस क्या होता है तुम्हारा? बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो हम इसे लिखेंगे hypotenuse upon base.
हाइपोटेनस कितनी है, ए सी अपॉन ए बी, ठीक है। अब कॉट, कॉट होता है टेन का उल्टा, टेन क्या है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ये हो जाएगा बेस अपॉन परपेंडिकुलर, ठीक है। बेस कितना है हमारा ए बी, परपेंडिकुलर कितना है हमारा बी सी, ठीक है। ये हमारे ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो है। अब इसका होता क्या है, जब हमें कोई ट्रायंगल दिया होगा, ट्रायंगल में कोई दो साइड गिवन होंगी, ठीक है। दो साइड गिवन होने के मतलब कि हमें तीसरी साइड फाइंड करनी पड़ेगी। वो तीसरी साइड कैसे फाइंड करेंगे हम आगे चलेंगे, आगे बताएंगे, लेकिन सबसे पहले इसमें जो यूज़ होने वाली चीज़ें हैं उनको मैं एक्सप्लेन कर दूँ। <clears throat> अब इसमें एक चीज़ है sine theta. Sine theta is equal to होता है वन अपॉन कोसेक थीटा, मतलब साइन की जगह पे अगर कॉस कोसेक आ जाए तो हम उसे वन अपॉन साइन भी लिख सकते हैं, और, और हम इसका रेसिप्रोकल कर सकते हैं। कैसे, cosec theta is equal to one upon sine theta, इस वैल्यू को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। फिर आता है हमारा cos theta. Cos theta is equal to क्या होता है, वन अपॉन सेक थीटा। ये लर्न करने की चीज़ें हैं, याद रखना, इनको याद रखोगे तो Trignometry बहुत आसान हो जाएगी। इसको हम कैसे लिख सकते हैं, sec theta is equal to one upon cos theta. ऐसे ही हमारा टेन थीटा है, इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉन कॉट थीटा, या कॉट थीटा को हम लिख सकते हैं वन अपॉन टेन थीटा। एक चीज़ और कर सकते हैं, टेन थीटा को हम sine theta upon cos theta भी लिख सकते हैं, और कॉट को, कॉट थीटा को हम cos theta upon sine theta भी लिख सकते हैं। अब इन चीज़ों को याद करने के बाद ही हम आगे बढ़ सकते हैं। इसमें एक शॉर्ट शॉर्टकट मेथड है जो बच्चे क्या हर कोई अप्लाई करता है ज़्यादातर इनको याद करने के लिए कि साइन की वैल्यू, कॉस की कॉस की वैल्यू, टेन की वैल्यू होती क्या है। तो उसके लिए शॉर्टकट मेथड क्या है, P B P upon H H B. ये होता है साइन थीटा, ये कॉस थीटा, ये टेन थीटा। अब साइन थीटा कैसे, पी अपॉन एच, पी का मतलब परपेंडिकुलर, एच का मतलब हाइपोटेनस, ये लिखा हुआ मैंने भी यहीं से कर लिया। तो इतना हिस्सा जो है ये किसका होगा, साइन थीटा का, ठीक है। ये कॉस का होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस, इससे पता चलता है। इसका क्या होता है शॉर्ट फॉर्म, पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, इस तरह से याद करते हैं। ये कॉस हो गया, ये टेन हो गया, टेन क्या परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और इसका अपोजिट कर दें तो ये क्या हो जाएगा, कोसेक थीटा, ये हो जाएगा सेक थीटा, और ये हो जाएगा कॉट थीटा। मतलब कोसेक थीटा कैसे, इसको पलट दें हम, हाइपोटेनस अपन परपेंडिकुलर कर दें तो कोसेक हो जाएगा, हाइपोटेनस अपन बेस कर दें कोसेक सेक हो जाएगा, और बेस अपन परपेंडिकुलर कर दें तो कॉट थीटा हो जाता है। ये शॉर्टकट है इन सबको याद करने के लिए, ठीक है। इसको करने के बाद अब हम चलते हैं चैप्टर।